नमस्कार खबरबाद न्यूस के विशेश कारिकम बर्थडे सेलिबिटी में आपका स्वागत है मैं हूँ बालकृष मुले और आज के बर्थडे सेलिबिटी के स्पेशल सग्मेंट के लिए एक अजीब निराली अनूठी सक्षेत के रूप में अशोग जी पुंडलिक हमारे कितनी खुशी है मनोवस्तिक्ष में खास तोर से देखा जाए पेसट वाजनम्दी वह सारे क्रतित वाप इस समाज को दिखा चुके इस समाज में रहते वे आपने कही तरह के कारी किये साथ ही साथ शास्त्री संगीत से जुड़े रहे सफल बिजनेसमें भी रहे कितना सफल मानते अपने आपको आज के पैसट वे जम दिन के मुकी पर बात की जायते है प्रशन तो बड़ आनंग का है और साथ में उत्ते जना का भी है क्योंकि जिस उमर के पड़ाओं पर में आया हूं उसके बाद में एक ही प्रशन अब रहता है यक्ष्य प्रशन की बचा हुआ जो है अच्छे कार में लगाया जाए बिल्कुल सिकार मुझे अपने जीवन के जो है शिक्षा मेरे नाना मेरे साथ में रहते थे मेरी माँ वीदूशी थी जिसको की एक पाटी कहते है कि एक बार पढ़ लिया तो उसके बाद में उसको दुबारा देखने ही जरूदी है ऐ क्योंकि एक तो ग्रामीन शेत्र होते थे पाट्षालाओं की स्तर जो है इतना अच्छा नहीं थी तो उसकार हो कि भाशा संस्कृति अपना धर्म इसका समुचा ज्यान मुझे मिल सके मेरे नाना जी ने मुझे पांच और इसकी उम्रम से गीता जो है का अभ्यास कराया है मे प्रधा जिखने के प्रधाती थी उसकी इतनी सुन्दर थी मा की उससे मुझे बहुत प्रणाव थी थी जुछ को बढ़ी है मैरे पिता जी का भी वैसा रहा और मुझे बढ़ा आश्च चिरी तब लगा जब जग पिता जी ने वह रहस्य स्योकार किया कि मेरे प्रगत्नी क पिछे तुम्हारी माँ है तो मुझे पढ़ा अनंद उस चीज का हुआ और साथ में थोड़ा सा क्लेश भी होता था कि माँ इतनी हुशार है और उसके बराबर हम नहीं कर सकते और वो अत्यंतर गरिवी से निकली हुए महिला थी और उसका भविश्य बहुत उज्वल था कि व अधवत जीवन सामान एक शिष्षिका के रुक में बिता उस समय वो बालविने मंदिर की यहां भी तीचर ती उनके साथ में वहां काम किया अध्था बावंज से लेक अध्वाण तक उनने काम किया और उस आज के बड़े दिगष्ट सब दॉक्तर और वकील और रस्परका किसी लाइनों को पढ़ ले किसी शास्त्र को पढ़ ले किसी बुक को पढ़ ले तो उन्हें याद रह जाए और इसी सक्षित का कई उचाईयों तक पहुशना मुमकिन था लेकिन कहीं यही कहें कि पिता ने कहा है कि एक मास्टर की बेटी डॉक्टर बने यह संभव अभी मेरे काम के शुरबात मतलब मैं वैसे बड़ा प्रयोग-धरमी और यहीज suspended कहीं नहीं हो सकता है हलाकि इन दिनों हे सब कुछ हो जाता है आगे की बात करें तो किस तरह इसके अलावा आपका बाल्यका रहा है किस तरह लेते है Clayton को कॼांत्शकारों से भरे पड़े हैं आपके भीतर जो समायवे अमाता-पिता का संस्कार दिया हुआ, जो सीख है, आपको आज पैसाट वे जम दिम पर भी उतनी मजबूती के साथ खड़े के विए, आप एक सफल बिजनेसमेन भी रहे हैं, किस तरह शुरुवात की सबसे पहले कहा काम किया हुआ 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 कि मुझे पिताजी उस जमाने में 20 रुपर भेशते हैं, मुझे मुझे जो है कॉलेज की फिस्ट दमा करनी होती थी थी स्वयम का करचा निकलना होता था तो वो मुझे पढ़ा एक प्रेणार दाय के मुझे स्वयम कुछ करना चाहिए तो मैंने अत्यनत एक सामानिय स्टोर की पर की भूमिका में जो है कुछ वर्ष काम किया और स्वयम का आत्मसंमान इतना अंदर से जो है मुझे ये जजोरता था उसके वहां करते करते मुझे जो है एक दिन ऐसा समय मिला मुझे निकला कि मुझे फेर डिल मारवार गरेश कर के उस समय अशोक लिलन के डिलर थे उ फिता जी उस समय जिलायम सत्व नाइजिष्ट है तो वह एक अभीमान मेरे साथ में डॉल रहा था कि में एक जज का पुत्र हूं और पिताजी जब मुझे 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 अर्ट यो भेजा कि जाओ पर जा कर के जो काम कर गया हो वह मुझे इतना खटक रहा लेकिन वह घटना मेरे जीवन के लिए बहुत सायक रही कि आदमी को स्वयम का व्यक्तिकत जो अभीमान है वह कहां आदमी को दिखाना चाहिए और कहां नहीं तो जीवन में ऐसे कई उधारन आते हैं जिस समय आपको नमरता का उधारन देना परता है उसका प्रमान था क्यो िवेल आपको जो ख़ां था जो एक दलगान था जाए था जो जा खाए लिए की आप समय अनुट तो लड़के को बड़ा लगा तो लुए अपने के पैर क्यों चूए मैं पैसली सुए कि इन्हों ने मुझे जिवन का यथार्ट सच्चा मार्ग बदा़ लग कैसे जीवन ज तो आज दोनों ही व्यक्ति उस जमाने के क्या रहे और आज दोनों साथ में प्रवास कर रहे हैं ये बड़ा आश्चरिय है तो ऐसी घटना क्रम जो है आदमी को अपने चरित निर्मान के लिए बहुत साहर है लेकिन आप जिसी सक्षित सर घटना क्रमों से यथार्त वादी के निरुपित हो जाते हैं गटना क्रम जब अपने जहन में गुजरता है अपने सामने प्रसंग वर्स आ जाता है और वहां से भी कुष्णा को आप जिसी सक्षित सीख जाती है आज की दुनिया में सब चीजे देखने को कमी मिलती है किसा लगता है कि आज सब कुछ सिखाने बाले भी कई बार मिल जाते हैं लोगों का भाग्य बहुत अच्छा था उसके बावजुद आज की जो प्यड़ी इन सब चीजों को नहीं मालती है मूलता कहीं न कहीं दोशी हम भी है और संसकार जो है संसकार पूरू काल में जो है अनपड महिला भी उतनी संसकार मानती थी कि आज नहीं है यह अधायं के सिद्धि के लिए आद्मी का सीमीत विचार सीमीत परयोग सीमीत और सीमीत कारिक जोह आगर जाएं ज्ञहिं के पिड़ी को वी उसके कुथ जानकार रिति कर ला लोह, प्रसंग एसा आता है कि बच्चों के साथ Data कि आज विए सामिय य सामिरे कि विताथ तो कोई चीज की मिलदा यह हो सकती नहीं, आपको अपने अनभव से इन चीजों को सीखना समझना और बताना चाहिए तो वो चीजे मेरे साथ में बड़ यह रहीं, मेरी माने मुझे हमेशा अगर कोई पाठ कर रहा होता और अगर गल्ती करता तो वो हस देती है जि लेकिन उसके बाद जब वो सुधा देती थी तो उसके बाद मुझे इसका ऐसा सुआ कि नहीं, आदमी को सीखने का यत्न जितना निष्ठा से करना चाहिए और प्रयत्न शिल रहना चाहिए यह इसका एक सूत्र है लेकिन खास बात ही कि जब आप बोलते है तो कहिने के लग अब्रेट किया जा रा है सुभा की शुरुबात के से विए सबसे पहले तो मेने अपने मातापितों को सुपरण किया है गुरुदे़ को स्मरंण किया है और मेरे गुरुदेव का बहुत बढ़ा इसमने जो है मेरे को आशिरवाद रहा है मेरे प्रति उनका जो अनुराग रहा, प्रेम रहा, आशिरवाद रहा, सहज रूप से और विश्वास रहा जृद्ध रहा, गुरू का विश्वास इतना सहज नहीं है यतना उंका मेरे नहीं पर आज बो नहीं है ब्रमली नोगे, लेकिन रखा झाल थे जो है लेकिन ये भी एक बड़ी इश्वर की लीला है कि इतने लोग यहां संसार में विद्वान समुद्र बढ़ा हुआ है और उसके वीच में एक अधने से व्यक्ति को भी ऐसा भार मिल सकता है कि पता नहीं वो कैसे समाले मैं तो यह मानता हूं कि सब गुरु कुरुपाई है बेल अधने जाता कि रुप में पहचाने जाते आप सबसे पहले पड़े लिखे तबलावादक कहे जा सकते एक बड़ी उन्ज़सेटिसे आपने उसका वे में और आगे बढ़ते गए इख उनना चाहेंगे जब आपने समाज को देनी की ठानी जब भगवन के पास गवर बगव कि अधने समय जो है रोजी रोटी का सवाल प्रियास करता था और परिशेद जाता और वहां से में इंदो राया ग्वालियर से और में प्रसिद संगीता कि थे माधो ओम्डेकर जी उन्से में तबलावादन के आरंबिक शिक्षाली ती ती और यहां के शरत खरून कर जी जो कुस्ता जागरिखा साथ के शिश्य हैं उनसे में शिक्षा लिए और मेरी मा को बहुत डर था कि यह बच्छा जो है पढ़ाई छोड़के कहीं संगीत में इसमें आ जाए तो वह बड़ी यह चिंतित थी बामले में लेकिन मेरे साथ एक जीवने प्रसंग अगा था कि मैं ज है में प्रसंग उनसे संग्जित कान करिकन क contrat IN deixarने में सबड़के जरा के। में जब तानपूर बच्छानार एक बच्छा अगर इसके बहतरीन कुछ और होता तो मेरे जीवन में ये एक आधार रहा इसलिए हर विधा में जो है मैंने हमेशा ही अभी भी आज भी जो में वेडिकिस में अभ्यास कर रहा हूं उसमें वही है कि लोग समझने कि में बड़ा परकानि विद्वान और बड़ा अभ्यासी लेकि मैं हूं विद्वार थी क्योंकि मैंने एक देखा कि इसका सूत्र एक ही है कि जो नियमित अभ्यास करता है विद्वार उसी के साथ में यश चलता है लेकिन आप तो काफी यश्वाने क्या आपको पंडिजी का विसानित मिला कुमार गंधर जी देवास की नगरी जिन कुमार जी का प्रेम बहुता है कुमार जी का सभी से शिष्यवर्ग से और विषय एक होता था था अभ्यास उनका एक है कि तुम शनेवार रेवार को आते हो बैठो और अपना अभ्यास प्रारंद करो उस दमाने के उनके उनके चिरंग जी थे वो समय बिलकुल थे तरुन कर्कड़ जो है जब उननेश बीच साल के थे तब यहां थे तब उनके संगत में नहीं की थी यहां जब राइपूर रहा तो प्रसिद्ध स्थार्वादाक बुदाईत मुकर जो है उनके बिता जी मुझे बुलाते थे और उनके संगत करता था शनिय और रेवार जाके उनक परिवार थे जुन संस्थापक थे व श्री राम संगित महावज दाले के उनके साथ में मेरी संगत और मेरा बहुत प्रवास उनके साथ में रहा और ऐसे करते हैं जो भारत के दिगज लोगों थे जिए जमाने के उन सबसे मेरा बड़ा स्ने और पर निकट का संबंद रहा जिसमें राम नारंड रहें उस्ताद अपने यह रहें जाकिर उसें अभी के रहें उसके पहले कि अभान तमाम लोग जो रहें लतीफ लतीफ एमद जो हैं बहुत जमाने के बड़ा अच्छी लिए ते आ कई लोग दिकश्त जिन से मेरा बहुत नजदीकाई रहा लेगन आ मातुजा भावानी मंदीर में चोटे थोटे निने मुनने बालकों कुएने की वेदान की शिक्षा देते सुने जाते हैं, मंत्र उच्चार किस तरह से किया जाए, उनकी भारी किया क्या है, ये शुरुवात कहां कैसे कब से हुई, किस तरह का नवाचार था अपर जिबली में सीखने की प्रवर्ति नहीं है और वो संवस्कार जो माता पिता स्याना चाहिए उनमें ही नहोने से कुछ कमी दिखाए देती है तो मुझे बार बार खटक रहा था और जिने हम सो काल हिंदू कहते हैं कि जो ब्राह्मन हैं उन परिवारों में तो बड़ी बिडम्बना है कि आज के पीड़ी के जो लोग है वो उनका विरोधा भास बहुत जादा तीव रहे मताब वो जिस इसको पसंद न करें वो सफष्ट कहेंगे कि जो आपको करना है वो आपको करना हम करेंगे ऐसे इसमें मेरे को एक पीड़ा थी मन में कि कैसे मतलब यह हो और वो अचानक इश प्रद्धा उनकी भक्ति उनका समरपन उनकी मेहनत उसको सलाम है तो रामनगर के बच्चे रामनगर की महिलाय रामनगर के पुरुष इतने भाववक और भक्ति मैं हैं कि मैं थोड़ा करवा हूं बोलने में जापकि उच्चारण के जश्री से आपका पूरो शिक्षन उतन करने के लिए में को बार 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 बिल्कुल जह हो गिसना पड़ता था लेकिन उन लोगों ने भी कहीं हार नहीं मानी मेरी जिमन की शुरुआ तो है कितनी भाशों का ग्यान आपको इस प्रांध में अगर पहुंच जाओं तो वहां की स्थानी भाशा जो का जो तुर आप भाशा जो रहन रख़ें जले ही तिन मतब सामान रखा नहीं था मैंने ओह तो अधिकारि ने कहा कि आपको यहा पर सौनपूर कर जगह जो यहा जो आपको जाना यान बर बिश दीन रेना है अिमन इस मेले मेले में तो उस जो जो कि जो जो है लो जो रह जब का ऐख खा वोज बात उन्हें लगा तो उनको यह तो यह महां कि अधिकारी बना तो तो जह जो है जाँ करना यह पास करना अब अगा तो वहां के इस तानी जो गुंडे कुछ रहोंगे जो पुरूमे कुछ नहीं इसा प्रभाव दिखा होगा वह एक्ति एक एक दिन मेरे यहां के मेरे तो जाँ कि आपको मालूम नहीं प्रेले क्या होता था आपको जो है टार पास करना होगा अब जब मैंने कि रहोंगा जानना था नहीं हम भी है के बाद तो वह एक्दम सोचा यह अब आपने आपको ज़्टों करे लगगा तार अज पैसाट वा जन्दिने आपका जितने ख तक्षित आज के युवण आपको बना सके सफलतं जीवन जी सके। कि एक आप आप एक तो बड़ देवत, मातापिता है जो अनुभव आप समाँ करना तो बहुत कठिन है क्योंकि अनुभरन करने के लिए उतना सामर्थत, साहास और अभ्यास लगता है लेकिन प्रेयत आप मिश्चित कर सकता है तो अजिए बात है कि मैं आप नाने में इतना ब आपने संस्कृति का अभिमान रखे अपने धर्म का अभिमान रखे अपने अभिमान रखे अपने परिवार का अभिमान रखे और सबसे महत्वपुन राष्ट कागर अभिमान रखे तो इन सब चीजों को सहर जूप से पा सकते हैं तो किस तरह से मनाना पसंद करते हैं में हवन भी चल रहा है तो पहने की विक्रती है भी सामने देखने को मिलती है मुंबई पुने जैसे जगह पर होस्टल से भी खबरे आती कि अशकल बड़ बॉम के नाम से लोगों के पीट लाल कर दी जाती है ते विक्रती सामने आ रहे हैं क्या संदेश रहे हैं दोश ढूने करने से होता नहीं उसका स्वेम का अनुकरन आदमी का वैसा होना चाहिए मेरा व्यक्तित्व क्या है तो सहाज रूप से जहें सामने वाले को प्रेणा होती आज में देख ताओ कि मेरे गर का इसे उधार में आप दू तो मैंने बच्चों भी कुछी लादी नहीं लेकिन मे देखा कि मेरे पिता मा में कहते थे ते स्वयम जैसा रहोगे उससे आपकी आगे वाली पीडि़ी जो इसका अगे आगे पीडिया उसका करती है यह निश्चित बांग चलो अगर मुझे व्यसं होंगे तो व्यसं का अधिकारी जो है तो मेरा पुत्र होगा है यह जो है इसा ही और जीवन को धोके में रखना भे नहीं चाहिए और माता पिता पहली पाठशाला आप इस पर करी चुके आज आप 65 वे जन्म दिन के मौके पर बार्थरे सालिबिटी के इस विशेश कारिकम का हिस्ता बने आपका भूद बोद्ध निवाए और आपको जन्म दिन की धेश् खबरबाद निवस के स्पेशल सेग्मेंट बार्थरे सेलिबिटी को आप यूट्यूब पर भी सर्च कर सकते हैं फिर एक नई सेलिबिटी के साथ हाजिर होते है तो अब तक लिए में आग गया दीजिए और ताजा अब तरहीन खबरों को देखने के आप देखते रहें ख कर दो